हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल drawing with manish पर। और आज और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्राइंग लेके आया हूँ। इस वीडियो में आप देखेंगे कि इस ड्राइंग को किस तरह से रीड करते हैं, किस तरह से ड्राइंग को समझते हैं, कैसे उसके व्यूज समझते हैं और कैसे हम ये पता लगाते हैं कि किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में ड्राइंग है। ठीक है, तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे आपकी ड्राइंग पढ़ने की स्किल बढ़ती जाएगी। तो ये जो है इसका थ्री डी मॉडल है, इसको देख लीजिए आप अच्छे से। यहाँ पे ये देखिए, ये पत्ती सी प्लेट बन रही है, ये डायमीटर है, यहाँ पे ये होल है, एक ही ये, एक ये इधर होल है, यहाँ पे ऐसा कुछ बन के ये रेडियस बनी हुई है, यहाँ भी रेडियस है। ठीक है, अब इसका फ्रंट व्यू हम देखेंगे। फ्रंट व्यू किधर बना हुआ है, ये रहा फ्रंट व्यू। कैसे पता चला? अब भाई आप यहाँ खड़े हो जाओ, यहाँ खड़े हो गए, इस थ्री डी मॉडल को देखो, देख रहे हो क्या क्या दिखेगा टू डी में? ये होल, ये रहा जी, ये रेडियस ऐसे कुछ बन करके ये रहा। ठीक है, ये जो देख रहे हो ये सिंगल लाइन दिखेगी साइड से, ठीक है, फ्रंट व्यू में। यहाँ पे ये इसका जॉइंट है, ये जॉइंट दिख रहा है। यहाँ पे ये सिलेंडर बना हुआ है, ये सिलेंड्रिकल ये बना हुआ है। ये जो देख रहे हो आप, ये, ये रहा, ये नीचे वाली प्लेट है, ये नीचे वाली प्लेट है। ठीक है, ये इसका फ्रंट व्यू हो गया। और इसके बाद में जो इस, यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये इसका टॉप व्यू है। कैसे पता चला? अब ये फ्रंट व्यू बन गया। अब इसके ऊपर यहाँ टॉप से देखेंगे, ऊपर से देखेंगे तो कैसा दिखेगा, ये दिखेगा। यहाँ ऊपर हो जाओ भाई, ऊपर से आप देखेंगे तो ये व्यू आएगा सेम, देख रहे हो आप, पूरा ये टॉप वाला व्यू है। ऊपर से देखने पे कुछ इस तरह का दिखेगा। ये होल है, ये पत्ती रही, इनकी डिटेल्स यहाँ पे, टॉप व्यू हो गया। अब इसका राइट साइड व्यू, अब साइड व्यू है, कैसे पता चला राइट साइड व्यू है? वो ऐसे पता चला भाई। अब देखो, अगर मैं इस ड्राइंग को, ये जो फ्रंट व्यू है, अगर मैं इसको इधर से देखता तो क्या क्या दिखता? ये वाला हिस्सा दिखता, ये दिखता, ये मेरे को ये रेक्टेंगुलर ये गोला नहीं दिखता। लेकिन अगर इसी ड्राइंग को मैं इधर से देखता हूँ तो क्या क्या दिखेगा? ये सिलेंड्रिकल पार्ट यहाँ पे देखिए बना हुआ, इसके ये अंदर का होल है, ये बड़ा डायमीटर है, ठीक है। ये पूरा सिलेंडर ये दिख रहा है, ठीक है जी। ये दोनों होल बने हुए हैं, ये दिख रहे हैं। ये पीछे वाला ये एरिया नहीं दिखेगा, ये ढक रहा है इसके पीछे, देखिए थोड़ा सा विजिबल हो रहा है, ये चौड़ा होने की वजह से तो थोड़ा सा यहाँ दिख रहा है। तो इस तरह से पता चला है कि ये इसके इस साइड का व्यू है, इस साइड का मतलब ये लेफ्ट साइड का व्यू है, लेफ्ट साइड का व्यू, ओ सॉरी राइट साइड का व्यू है। राइट साइड का व्यू बन रहा है लेफ्ट में, टॉप का व्यू बन रहा है बॉटम में। तो ऐसा किसमें होता है? फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में। फर्स्ट में क्या होता है, व्यूअर यहाँ पे है, ठीक है, ये रखा है आपका जॉब और इसके पीछे प्रोजेक्शन बन रहा है। प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन जॉब के पीछे होता है, जॉब बीच में होता है, प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन उसके पीछे होता है, ठीक है। यहाँ से आप देखें तो यहाँ बन रहा है बॉटम में, मतलब ये फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन है। इधर से देखें तो इधर बन रहा है, ये कौन सा है? First angle projection. Third angle projection में क्या होता है, भाई ये वाला हिस्सा तो यहाँ आ जाता है, ये ऊपर चला जाता है, ये इधर आ जाता है, मतलब टॉप टॉप में ही बनता है, राइट व्यू राइट में, लेफ्ट व्यू लेफ्ट में, सब वैसे ही बनता है, ठीक है, उसमें कुछ अलग होता नहीं है। अब इसके डायमेंशंस कैसे दे रखी है, सबसे पहले इसके फ्रंट व्यू को देख लेते हैं। और यहाँ पे क्या दे रखा है, डाया 48, इसका ये वाला देख रहे हो, इसका डाया 48 है, ठीक है जी, डाया 48 है। यहाँ बॉटम से लेके और यहाँ तक की लेंथ है 19। कहाँ ये जो इसका टॉप फेस है ना, ये जो होल से होल है, इसके फेस बॉटम से यहाँ तक की लेंथ 19 है। इसकी जो टोटल हाइट की बात करें, टोटल हाइट कितनी है, 119, एक सौ उन्नीस एम एम, ठीक है। यहाँ बॉटम से लेके और यहाँ तक की जो टोटल हाइट है वो है 119। फ्रंट वाली में आप देखेंगे ये जो गोला दे रखा है ये आर फोर्टीन है। यहाँ पे देखिए इसकी रेडियस हो गई 28, मतलब डायमीटर। ये जो होल है ना भाई 28 एम एम डायमीटर का ये होल है, ठीक है। यहाँ दे रखा है एरो देखिए नीचे की तरफ है, ठीक है। टॉप व्यू में देखिए यहाँ से यहाँ तक की लेंथ आप देख रहे हैं ये 75 है, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ 75 है, ठीक है। ये जो पत्ती देख रहे हैं ये इसकी थिकनेस है 12 एम एम और यहाँ से यहाँ तक की लेंथ है 56। यहाँ से ये यहाँ से यहाँ तक की लेंथ 56 है। और ये जो होल देख रहे हैं आप ये 20 M M diameter, twenty eight M M diameter का है जो हमें फ्रंट व्यू में दे रखा था। इस होल से यहाँ तक की जो लेंथ है 128, मतलब यहाँ से लेके इस होल का जो सेंटर है इसकी पोजीशन है वो 128 एम एम है। इधर इनके डायमीटर्स की बात कर रहा है, ये क्या बोल रहा है, सबसे पहले ये जो छोटा वाला डायमीटर यहाँ बीच में जो बन रहा है ये है आर अट्ठारह का। ये जो बीच में देख रहे हो भाई ये अट्ठारह का छत्तीस एम एम डायमीटर है इसका आर अट्ठारह। ये वाला जो और उससे ऊपर बड़ा वाला बन रहा है आर थर्टी फाइव, ये जो सबसे बड़ा गोला है ना ये है इसकी ओडी है पैंतीस, आर पैंतीस मतलब सत्तर एम एम। यहाँ पे एक रेडियस ये देखिए नीचे ये आर बन रही है, ये वाली रेडियस, ये वाली रेडियस है आर पैंतालीस की, मतलब नब्बे एम एम की रेडियस है, नब्बे एम एम डायमीटर are पैंतालीस की, ठीक है। सेम वैसे ही उस साइड का जो छोटे वाले होल है ये वाला होल है, इनकी डिटेल दे रखी है। आर नाइन सबसे छोटा वाला जो डायमीटर है आर नाइन का है, मतलब अट्ठारह एम एम का होल है सबसे छोटा वाला। उससे ऊपर ये वाली जो ओडी देख रहे हैं अट्ठारह आर अट्ठारह मतलब छत्तीस एम एम डायमीटर। और ये बाहर जो रेडियस बन रही है आर ट्वेंटी फोर मतलब forty eight M M diameter है, आर दे रखी है, आर का डबल हो जाता है, ठीक है। अब इसके साइड व्यू में क्या दे रखा है भाई, साइड व्यू में इधर से हम देखेंगे तो ये दिखेगा, ये जो है ना ये जो आप देख रहे हैं ये इधर वाला डायमीटर, इसकी डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है, क्या क्या है। आर बारह पॉइंट पाँच मतलब पच्चीस एम एम का तो भाई इसमें होल है बीचों बीच। आर चौबीस इसकी ओडी है मतलब अड़तालीस एम एम इसकी भी ओडी है। इसकी ओडी आप देखेंगे तो कितनी है फोर्टी एट एम एम, यहाँ भी दे रखी है, देखिए फोर्टी एट एम एम दे रखी है। और यहाँ आर ट्वेंटी फोर भी दे दिया, मतलब ओडी इसकी फोर्टी एट है। इसकी बात करें पोजीशन की तो यहाँ बॉटम से लेके अस्सी एम एम पे इसकी पोजीशन है। और इस होल से इस होल के जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, इस वाले होल से इस वाले होल की सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है वो है 130। तो इस तरह से यह ड्राइंग हो गई कंप्लीट। दोस्तों मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा, बहुत ही अच्छी ड्राइंग थी और बहुत ही वैल्यूबल ड्राइंग है। अगर आपको ऐसी ड्राइंग्स और चाहिए, ऐसे वीडियोज़ और चाहिए तो मुझे कमेंट करो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो इसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। आपकी जो भी क्यूरीज हैं वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ड्राइंग से रिलेटेड, सीएनसी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, वीएमसी प्रोग्रामिंग, एचएमसी, मजाक प्रोग्रामिंग, एवरीथिंग जिससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।